हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे मटर की चाट, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने मटर को ओवरनाइट सोख होने के लिए रख दिया था, उसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। फिर इसके बाद इसमें डालेंगे दो आलू कट करके और एक प्याज को कट करके डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, फिर इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक। तो नमक हल्दी डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि नमक और हल्दी अच्छे से मटर में मिक्स हो जाए। और तो ये देखिए मिक्स हो चुका है अच्छे से। अब इसमें ढक्कन लगाकर इसको पाँच छः सीटी आने तक इसे पकने देंगे। तो जब तक इसमें सीटियाँ लग रही हैं तब तक हम अपने आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो हम पहले बनाएँगे हरी चटनी। तो ये धनिया की चटनी बनाने वाले हम बहुत ही आसान तरीके से, बहुत कम सामान में। तो देखिए धनिया पत्ता डाल दिया हमने जार में। अब हम इसमें डाल देंगे मिर्ची, तो आप जितना पसंद है आप उतना ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा लहसुन और थोड़ा सा काला नमक। और इसमें डालेंगे हम नींबू, और नींबू पूरा एक डालूँगी मैं। तो नींबू से क्या होता है कि हमारी जो चटनी है ना बहुत हरे कलर की बनी रहती है और उसका कलर बिल्कुल भी डार्क नहीं होता, तो आप नींबू ज़रूर डालें। तो इस तरीके से पूरा एक नींबू मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और हमारी चटनी चटपटी सी बनकर रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा आया है और ये बिल्कुल ऐसा ही बना रहता है काफ़ी लंबे टाइम तक। अब इसको हम एक बाउल में निकाल देंगे और इसे हम फ्रिज में रखेंगे। आप चाहो तो इसमें आइस क्यूब डाल के भी रख सकते हो, उससे भी ये बहुत ही अच्छे से ग्रीन कलर की बनी रहती है। तो चलिए चटनी तो बन गई है। अब हम ये देखिए इमली की चटनी बना लेते हैं। तो उसके लिए हमने इमली को पानी में अच्छे से बॉईल कर लिया था। तो अब ये गर्म है, तो जब तक ये ठंडा होता है तो हम अपनी पापड़ी बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने एक कटोरी ले लिया है मैदा। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा अजवाइन को हम क्रश करके डालेंगे, इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। अब इसमें ऐड करेंगे हम दो छोटी चम्मच घी। आप चाहो तो इसमें तेल भी डाल सकते हो, जो भी आप खाते हो। तो इस तरीके से अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे और जिसे मतलब हम नॉर्मल आटा गूंदते हैं उसी तरीके से इसको हमें गूंदना है। और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसको सॉफ्ट सा डो बनाकर रेडी कर लेंगे। तो जितनी देर में ही हमारी पूड़ियाँ बनकर रेडी होती है उतनी देर में ही पापड़ी बनकर रेडी हो जाती है। बहुत ही जल्दी बनती है और क्रंची सी बनकर रेडी होती है। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये बन चुका है, सॉफ्ट हो चुका है। तो इसे हम अच्छे से थोड़ी देर के लिए, एक दो मिनट के लिए इसे हम रख देंगे ताकि और भी सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए इसकी हम रोटी की तरह हम इसको बेल लेंगे। जैसे हम नॉर्मल रोटी बनाने के लिए बेलते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही हमें इसको बेलना है। थिकनेस आप देख सकते हैं। तो बस जैसे रोटी बनाते हैं वैसे ही हमने इसको बेल लिया है। और साइड में हमारा तेल भी गर्म हो रहा है।
तो इसको हम फोक जो स्पून होता है उससे छेद कर लेंगे। तो इससे क्या होगा कि जो हमारी पापड़ी है वो पूड़ी की तरह नहीं बनेगी। अगर आप छेद नहीं करोगे तो जो हमारी पापड़ी है पूड़ी की तरह फूल जाएगी। तो इस तरीके से देखिए कटर करने के लिए ग्लास ले लिया। आप कोई भी कटर, कटोरी जो भी मतलब किसी से भी कट करने के लिए ले सकते हैं। तो इस तरीके से एक बार में कई सारी पापड़ी बनकर रेडी हो जाती है। तो ये देखिए एक सेप की सारी बन जाती है और फटाफट एक बार में कई सारी बनकर रेडी हो जाती है। तो इस तरीके से मैंने कट कर लिया है। और तेल भी हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बस नॉर्मल सा जैसे गर्म हो जाए ना उसके बाद ही हमें इसमें डालना है। तो इस साइड से निकाल देंगे, इसको हम दोबारा से बेलेंगे और फिर इस तरीके से कट कर लेंगे। तो देखिए नॉर्मल सा बिल्कुल हल्का सा गर्म हो गया है और सारी जो हमने बनाई है ना पापड़ी सारी डाल देंगे इसमें। और तेल हमारा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना, वरना क्या होगा कि ऊपर से तो कलर डार्क हो जाएगा, अंदर से कच्चे रहेंगे, क्रंची नहीं बनेगा। अब इसको बस धीमी आंच पर इसको अलटते पलटते हुए इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे और ये बहुत ही झटपट बनकर रेडी हो जाती है। तो इस तरीके से हम इसे फ्राई करेंगे। तो ये देखिए आप कलर देख सकते हैं, गोल्डन ब्राउन आने तक हमें इसे फ्राई करना है और ये बहुत ज़्यादा ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है, बहुत ही अच्छे से ये बनकर रेडी हो जाती है। तो देखिए एक्स्ट्रा ऑयल निकाल देंगे और इसे हम प्लेट में निकाल कर रेडी कर लेंगे। तो इसी तरीके से मैं सारी पापड़ी बनाकर रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए ऑयल हमारा एक्स्ट्रा निकल चुका है और इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे। तो इसी तरीके से मैंने सारी पापड़ी बनाकर रेडी कर ली है। तो पापड़ी मेरी सारी बन चुकी है। तो चलिए अब मटर भी हम देख लेते हैं। और ये देखिए अच्छे से इसमें पाँच छः सीटी लगा दी थी और मटर हमारी बहुत अच्छे से बॉईल हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो आप चाहो तो इसमें जैसे कि ये देखिए आप इसमें टमाटर भी डाल सकते हो, लेकिन ये मैं बिना टमाटर के बनाऊंगी और बहुत ही चटपटी सी चाट बनकर ये रेडी होगी। बिल्कुल भी हम इसमें टमाटर का यूज़ नहीं करेंगे। तो ये देखिए अच्छे से हो चुकी है बॉईल। अब चलिए इसको साइड में रखते हैं, इसका तड़का रेडी कर लेते हैं। गैस ऑन कर दी है, कढ़ाई में हम तेल डाल देंगे, दो चम्मच तेल डालेंगे, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है इसमें। और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे जीरा। तो जीरा जैसे ही पक जाएगा इसमें सारे हम सूखे मसाले फटाफट से डालेंगे। और गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रखनी, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया हमने, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा ये जीरा का पाउडर डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से फटाफट मिक्स करेंगे और ज़्यादा देर हमें इसको नहीं छोड़ना है। और फटाफट से ये जो हमने बॉईल करी थी मटर इसमें डाल देंगे, क्योंकि जो सूखे मसाले हैं ना बहुत ही जल्दी जल जाते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि इसकी फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है। और ये देखिए और बहुत जल्दी पक जाते हैं जो ड्राई मसाले होते हैं। तो फटाफट काम करना है। थोड़ा सा हम इसमें दो चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि सारे मसाले आपस में मिक्स हो जाएँ। तो ये देखिए बहुत ही कम मसालों में बनाकर रेडी करा है, जो नॉर्मली हमारे घर में होते हैं ना, बस वही मसाले मैंने यूज़ करे हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा पक जाएगा, फिर इसमें हम पानी डाल देंगे और जितनी भी आपको मतलब थिकनेस रखनी है उस हिसाब से इसमें पानी आप डाल सकते हैं। तो ये देखिए कलर कितना अच्छा आया है, बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होती है ये और बहुत झटपट बन जाती है। अब खटास के लिए इसमें हम अमचूर पाउडर डाल देंगे। जैसे कि हमने टमाटर का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है तो इसीलिए इसमें हमने अमचूर पाउडर डाला है। तो ये देखिए हमारी ये जो मटर है बहुत ही अच्छे से बनकर रेडी हो गई है और आप इसका कलर देख सकते हैं। अब इसको गार्निश कर देंगे हम धनिया पत्ता से, चॉप कर दिया है, चॉप करके डाल दिया है धनिया पत्ता और देख सकते हैं मटर तो रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब हम आगे अपनी चटनी बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो ये इमली की चटनी बनाएँगे। इमली को अच्छे से मैंने छान लिया था और पैन में डाल दिया है। तो इसमें हम थोड़े से मसाले वगैरह कुछ डालेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे, बस थोड़ा सा ये काला नमक डाल दिया है और थोड़ा सा ये लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे हम। आप चाहो तो इसमें सोंठ का पाउडर भी डाल सकते हैं और इसमें थोड़ा सा चीनी डाल देंगे। तो जितना मतलब मिठास के हिसाब से आप डाल सकते हैं। तो बस इसमें ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे और ये बहुत ही झटपट से बनकर रेडी हो जाती है। तो आप चाहो तो चीनी की जगह पर गुड़ भी डाल सकते हो। तो अच्छे से ये देखिए हो चुकी है और इसको बहुत ज़्यादा हम गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो चलिए इसको ठंडा होने देते हैं और अपनी चाट हम सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए मटर को हम डाल देंगे पहले, जितना भी आपको खाना उस हिसाब से सर्व कर सकते हैं। अब जो ये पापड़ी थी इसमें हम तोड़ तोड़ के डाल देंगे इसमें, जितना भी मतलब आपको पसंद हो उस हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। बहुत ही क्रंची और करारी पापड़ी बनकर रेडी होती है। आप ट्राई ज़रूर करना ये रेसिपी, बहुत चटपट बन जाती है। तो इसको तो बड़े हों या छोटे सभी खा सकते हैं। तो घर की बनी है तो जितना मर्जी हो उतना खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये देखिए दही को मैंने चीनी में फेंट लिया था अच्छे से और इस तरीके से दही डाल देंगे। ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया ना हमारी ये चटनी जो बनाई थी हमने इमली की। तो इस तरीके से बहुत ही चटपटी मतलब बहुत टेस्टी बनती है ये इमली की चटनी। तो जितना मन हो आप उतना इसमें ऐड करें। अब इसमें हरी चटनी डाल देंगे। आप देख सकते हैं कलर अभी भी बिल्कुल ग्रीन बना हुआ है। तो जिस तरीके से मैंने बताया था ना, आप एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो ये देखिए चटनी भी हम डाल देंगे इस तरीके से। अब इसमें थोड़े से प्याज डाल देंगे कटे हुए। तो मतलब आप इसमें बहुत सारी चीज़ें डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। थोड़ी सी हरी मिर्च डाल देंगे। आप इसमें नमकीन भी डाल सकते हो, ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, जिस तरीके से आप चाट खाना पसंद करते हैं। थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे।
और थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हम काला नमक। तो ये देखिए सारी चीज़ें डाल दी हैं। आप ऊपर से और भी चटनी, दही मतलब जितना डाल सकते हो, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो देखिए झटपट सी चाट बनकर रेडी हो गई है। आप इसे Lunch में भी पराठे, रोटी, चावल के साथ भी दे सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।